हेलो फ्रेंड्स, मैं Satya Pandey Maya creative garden में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और जो मेरे मित्र इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे मैं एक छोटा सा अनुरोध करूँगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी जो भी नई वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप मेरी अगली वीडियो को देख पाएँ। तो दोस्तों, आज जिस प्लांट के बारे में मैं आपसे जानकारी शेयर करूंगी वो है गुलदाउदी का पौधा। गुलदाउदी का पौधा सर्दियों में बहुत सुंदर फ्लावरिंग देता है, बहुत ही प्यारे प्यारे इनके फूल होते हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे इनके कलर होते हैं। ये जो पौधा है ये जो है नर्सरी में बहुत आसानी से उपलब्ध होता है और अब जो है नर्सरी में इनके पौधे आ चुकी हैं। अगर आप गुलदाउदी का पौधा सर्दियों में लगाना चाहते हैं तो आप जाइए नर्सरी से इस प्लांट को परचेज़ कीजिए। ये पौधा बहुत ही खूबसूरत है और इसमें बहुत ही प्यारे प्यारे कलर भी आपको देखने को मिलेंगे। वाइट कलर होता है, पिंक कलर होता है, येलो कलर होता है। बहुत ही प्यारे प्यारे इनके फूल, बहुत ही प्यारा ये पौधा। तो ये देखिए, ये मेरे सारे पिछले साल के पौधे हैं। मैंने इस साल कोई भी पौधा परचेज़ नहीं किया है गुलदाउदी का और ये पौधे मैंने कटिंग से लगाए हैं। मैं आपको बताती हूँ मैंने किन किन पौधों की कटिंग लगाई है, कौन कौन से पौधे मेरे कटिंग से तैयार हैं। और देखिए दोस्तों, ये पौध में आप देख रहे हैं ये जो है कलियां भी बननी शुरू हो गई हैं, यानी कुछ टाइम बाद मुझे इसमें फूलों को फूल भी देखने को मिलेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये है और ये नर्सरी में बहुत ही आसानी से मिल जाता है ये प्लांट और इसमें गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, जैसा कि आप देख रहे हैं। एक ही टहनी में कम से कम आपको पांच कलियां नज़र आ रही हैं। ऐसे देखिए यहाँ पर भी आपको चार कलियां नज़र आएंगी यहाँ पे। तो इनमें जो फ्लावरिंग है वो गुच्छों में होती है, तो इस वजह से ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत और इनके फूल भी बहुत ही प्यारे लगते हैं जब वो गुच्छों में निकलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये मेरे पिछले साल का ही पौधा है जिसमें देखिए कलियां भी बनना स्टार्ट हो चुकी हैं। ये देखिए, आप इसे किसी भी प्रकार के पॉट में लगा सकते हैं। तो मैं अभी दिखाती हूँ कि मैंने किस तरीके से इनको जो है प्लास्टिक के ग्रो बैग जो कि हमारे घर पर ही उपलब्ध होते हैं उनमें मैंने ग्रो किया हुआ है। और ये देखिए, ये मैंने जो आशीर्वाद का आटा होता है, ये देखिए आशीर्वाद इसमें लिखा भी हुआ है और उसमें मैंने इसको ग्रो किया हुआ है और आप देख सकते हैं। और ये मेरी बाल्टी जो है टूट गई थी, ये देख सकते हैं आप। इस बाल्टी में मैंने जो है इस मिट्टी सॉरी इस आटे के बैग में मिट्टी भर के और बाल्टी के ऊपर रख के और ये पौधा मैंने ग्रो किया है। ये देखिए, अब इसमें कलियां भी बननी शुरू हो गई हैं। ये देखिए, आप ये देख रहे हैं, ये देखिए इसमें कलियां आ रही हैं, यानी कि कुछ दिनों में इसमें फ्लावरिंग भी देखने को मिलेगी। और जैसे ही इसमें फ्लावरिंग आएगी तो मैं आपसे जो है इसके फूल ज़रूर शेयर करूंगी और दिखाऊंगी आपको इनमें कौन-कौन से कलर हैं मेरे पास। और कि देखिए, और ये मैंने आशीर्वाद के उसमें लगाया हुआ है।
और ये मैंने देखिए जो हमारे घर में ऑयल आता है उसके उसमें लगाया हुआ है। ये मैंने कटिंग से तैयार किया हुआ है। ये मेरा पिछले साल का पौधा है, ये भी मेरे पिछले साल का पौधा है। इन्हीं के कटिंगों से ये मैंने पौधे लगाए हैं। ये देखिए ये पौध जो है कटिंग से लगाई हुई है और ये फॉर्चून जो हमारे घर में वेस्ट डब्बा रहता है उस पर लगाया है। और आप देखिए कितनी अच्छी इस प्लांट की ग्रोथ हो रही है, ये देखिए। और इसमें भी बहुत छोटी छोटी जो है कलियां बननी शुरू हो रही हैं, ये देखिए। और इस प्लांट में जो है पिंचिंग करते रहना चाहिए, जैसे कि आप देखिए यहाँ से इसमें कलियां बन रही हैं। आप देख रहे हैं कितनी छोटी छोटी हैं इसमें कलियां, ये देखिए बहुत ही छोटी छोटी अभी कलियां बननी इसमें भी शुरू हो गई है। और ये जो है ये भी देखिए मैंने आशीर्वाद का ही जो हमारे घर में वेस्ट आता है, हर महीने आता है ये, और इसमें मैंने जो है इसमें जो नीचे है ये मैंने waste material का यूज़ किया है। जो हमारा किचन वेस्ट होता है वो मैंने इसमें डाला है नीचे, और उसके ऊपर मिट्टी और गोबर की खाद का उपयोग करके इस प्लांट को मैंने लगाया है, ताकि ये जब प्लांट अच्छे से नीचे से जो वेस्ट हमारा है वो डिकम्पोस्ट होगा और ये प्लांट की ऑल ओवर ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी और हमारा प्लांट भी बहुत हेल्दी रहेगा। आप जैसा देख रहे हैं कितना हरा भरा पौधा हो रहा है, ये देख सकते हैं। ये मेरे कटिंग से तैयार पौधे हैं। तो एक जो है ये पाँच के जी का जो ग्रो आटे का बैग है उसमें मैंने ये कम से कम चार पौधे लगाए हुए हैं। ये देखिए एक पौधा ये है, एक ये है और एक ये है, एक ही है, यानी मैंने चार पौधे लगाए हैं इस ग्रो बैग में जो कि आटे का है। और आप देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है। तो इसमें ये भी मैंने कटिंग से तैयार किया हुआ पौधा है। और दूसरा है ये देखिए, ये भी वेस्ट जो रसोई घर से निकलता है डिब्बा, उसका उपयोग किया है और इसमें भी मैंने ये कटिंग के द्वारा ही पौधे लगाए हैं। और आप देखिए ये सब बहुत अच्छे से ग्रो कर गए हैं और अब जो है बहुत जल्द इनमें मुझे फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। ये देखिए। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की जानकारी कि अगर आप गुलदाउदी के फूल वाले पौधे लगाना चाहते हैं, सर्दियों में चाहते हैं कि बहुत सुंदर सुंदर आपके गार्डन में फ्लावर आपको देखने को मिले, तो आप गुलदाउदी का पौधा ज़रूर लगाइए। ये पौधा बहुत ही खूबसूरत है और ये मेरा एक फेवरेट प्लांट भी है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की जानकारी। मैंने कटिंग और भी लगाई हुई हैं, तो कुछ की कटिंग बहुत अच्छी रही, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, और कुछ कटिंग अभी जो है अच्छे से सरवाइव नहीं कर रही हैं। तो ये थी दोस्तों मेरी आज की छोटी सी जानकारी गुलदाउदी के पौधे को लेके। और चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जब इसमें फूल आएंगे तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। बाय दोस्तों, हैप्पी गार्डनिंग।